अगर toyota supra और nissan gtr को मिक्स कर देंगे तो क्या निकल के आएगा? तो यही रेंडर बनाने के लिए मैंने supra उठाई, उस पर nissan gtr की ग्रिल चेप दी और इसके बम्पर को gtr जैसा बना के इसकी लाइट्स चेपी और बम्पर को फिनिशिंग दी, फिर इसकी ग्रिल को ठीक किया, फिर मैंने इसमें gtr की लाइट्स चेप दी और फिर कुछ एडजस्टमेंट्स करके ये फॉग लैंप्स लगाए, जिसके बाद ये कार कुछ ऐसी दिख रही थी। अब ये रेंडर देख के मुझे लगा कि इसमें तो gtr के एलिमेंट्स ज्यादा है, तो मैंने इसकी लाइट्स चेंज की और कुछ और एडजस्टमेंट्स करके कंप्लीट किया ये रेंडर। आपको फुल वीडियो देखनी है तो आप यहाँ टैप करके देख सकते हो। फिलहाल ये रहा फाइनल रेंडर। कमेंट्स में बताना आपको कैसा लगा।